यम्मी कपकेक्स हेलो फ्रेंड्स मैं हुँ सोमा मेरे चैनल पे आप सब को मोस्ट वेल्कम आज जुनियर का डिमांड पे कपकेक बनाया घर का लिमिटेट समान से यह बनाना इतना इजी है कि जिनको बेकिंग में डर है यह जिनोंने कुकिंग नया सिख रही है उनके लिए भी आसन हो जाएगा और आज मैं कटोरी में बना के दिखाऊंगी एकदम स्पॉंची मॉइस्ट और डेलिसियस केक है इतना जालीदार है यह दिखिए तो चलिए कुकिंग स्टार्ट करते रावा केक या सूजी केक बनने के लिए मैंने एक का बारिक रावा लिया और हाप का सक्कर लिया यह दोनों को मिक्सर ग्राइंडर में अलग-अलग पीस लोंगी रावा और सक्कर को पीस लिया अभी नेक्स पॉसेस में जाऊंगी अभी एक मिक्सिंग बोल लिया इसमें हाप का फ्रेज ड़ी डाल दूँगे फिर इसको अच्छा से फेटना है फ्रेंट्स यात रखना हमें फ्रेज द़ी यूस करना है द़ी पूरानी होगी तो टेक में खट्टा बना जाएगा दही को अच्छा से फेट लिया अभी इसमें डालोंगी पाउड़ा सुबर साथ में मिला लोंगी अच्छा से दही या सककर मिक्स होने के बाद अभी इसमें डालोंगी 3 टेबस्पून कुकिंग ओयल मैं इदर सनफ्लावर ओयल यूज किया आप कौन सा भी कुकिंग ओयल यूज कर सकते जिसमें स्ट्रॉंग स्मेल ना रही है ऐसा कुछ तेल यूज कीजिए जैसा राय का तिल बिल्कुल यूज नहीं करना तेल के साथ भी अच्छा से मिक्स कर लोंगी तेल मिक्स करने के बाद अभी मैं इसमें पिसी हुई जो रावा था वो एड करूंगी एक साथ में एड नहीं करूंगी थोड़ा थोड़ा करके एड करूंगी और मिलाते जाओंगी रावा एड करने के बाद अभी मैं इसमें हापकप दूध है वो एड करूंगी पूरा एक साथ में नहीं अभी कितना चाहिए उतना कि एक इंपोर्टेंग बात केक पनाने के टाइम एक ही मेजर्मेंट का आप इउस करें मेजर्मेंट ठीक नहीं रहेगा तो केक विगार जाने का चार्म्स रहता है सारे चीज़ मीक्स हो गया अभी वैटर को मैं 15 मिनिट के लिए ढखके रेस्ट होने दोंगी ताकि यह अच्छा से फूल जाए फिर मिलते है 15 मिनिट के बाद राभा जब तक रेस्ट हो रहा है तब तक बाकी का तैयर ही कर लेते मैं आज कराई में केक बना के दिखाऊंगी सो कराई को गैस में बिठा दिया प्री हेट के लिए अब कराई के जगा दूसरा बर्तन जैसा हंडी भगोना कुछ भी ले सकते ध्यान रखना उसका वटम थो स्टैंड रखोंगी अब के पास स्टैंड नहीं रहेगा तो कुन सा भी कटूरी लेकर उल्टा करके भी रख सकते हैं स्टैंड के उपर एक प्लेट रख दिया अभी धबकन बंद करके पाच मिनित के लिए प्री हीट करेंगे आज काटूरी में केक बनाऊंगी तो पहले काटूरी का ओईल से ग्रिस कर लेते हैं सारे काटूरी में ओईल ग्रिस कर लिया अभी रवा के तरह चलते हैं देखिए रवा फूल चुकी है जरूरत होगा तो ए टाइम पे थोड़ा सा दूद एड करके बैटर का कंसिस्टेंसी एड़स्ट कर सकते हैं अभी फलेवर के लिए मैं इलाची पावडर ढालूंगी इलाची पावडर के जगह पे आप पैनिला या औरिंज फ्लेवर भी ढल सकते हो अभी इसमें वान स्पून बेकिंग पाउडर डाल दिया और हाप स्पून बेकिंग सोडा डाल के जेंटली मिलाने का यह काम बहुत हलका हाद से करना है बैटर का कंसिस्टेंसी ऐसा थीक रहेगा अभी बैटर को सारी कटूरी में डाल दूँगी कटूरी का हाप करके डालना है फूल नहीं करना और उपर से कलरफूल होममेट ठूटी ठूटी डाल दिया थोरा एट्रक्टिव होने के लिए यह तोटली ओप्शनल है अभी काटूरी को कराई के अंदर रख दूँगी कटूरी को कराई के अंदर रख दिया अभी ढपकन बंद करके 15 मिनट के लिए उट करूँगी गैस का क्लेम एकदम लो रहेगा 15 मिनट के बाद एक बार मैं केक को चेक किया तभी थुरा कच्छा था इसके लिए मैं और 5 मिनिट रखा है अभी देखते हैं क्लीन आया ये मतलब केक रेडी हो गए अभी मैं इसको ठंड होने के लिए रख दूँगी फिर कटूरी से निकल के दिखाऊंगी अभी एक स्पून के हेल्प से इसको निकल लूँगी तेखिए फ्रेंट के कितना बरिया फ्लापी और मॉइस्ट है इसमें तो मजेदा स्पॉंजी के किस रेडी आप लोग भी घर पे बन आईए और बच्चे को फूश कीजिए और ऐसा ही नए नए रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइब और फैमिली के साथ फ्रेंट के साथ शेयर किजिए थैंक्यू फर वाचिंग बाई और टेक केर